नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने study channel JP online education पर। दोस्तों, आज हम आपके सामने लाए हैं परीक्षा में बार बार पूछे जाने वाले इक्यावन महत्वपूर्ण प्रश्न जो UPPCS, BPSC, RO ARO, SSC, railway आदि परीक्षाओं में पूछे गए हैं और इनको आगे भी पूछे जाने की पूरी संभावनाएँ हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट थी कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिए। तो देर न करते हुए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न, खेल खो खो में कितने क्रॉस लेंस होती हैं? आठ, नौ, दस या पंद्रह। तो बात करें खेल खो खो की तो इसमें जो है आठ क्रॉस लेंस होती है। Option A the right answer. प्रश्न संख्या दो पे आते हैं। संसद के लिए राष्ट्रपति का अभिभाषण कौन तैयार करता है? स्वयं राष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष, राज्यसभा के सभापति अथवा केंद्रीय मंत्रिमंडल। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है डी, केंद्रीय मंत्रिमंडल, क्योंकि वास्तविक कार्यपालिका शक्ति जो है केंद्रीय कार्य जो है मंत्रिमंडल में निहित होती है, इसलिए राष्ट्रपति का अभिभाषण जो है केंद्रीय मंत्रिमंडल ही तैयार करती है। प्रश्न संख्या तीन पे आते हैं। भारतीय मुद्रा प्रणाली में दशमलव पद्धति किस वर्ष से लागू की गई थी? उन्नीस सैंतालीस, उन्नीस सत्तावन, उन्नीस सौ पैंतीस, इनमें से कोई नहीं। तो बात करते हैं भारतीय मुद्रा प्रणाली की, तो ये एक अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन से भारत में लागू की गई थी। Option B the right answer. प्रश्न संख्या चार पे आते हैं। निम्नलिखित में से किस सिख गुरु को जहांगीर ने मृत्युदंड दिया था? गुरु हरिकिशन, गुरु तेग बहादुर, गुरु गोविंद सिंह या गुरु अर्जुन देव। तो सोलह सौ छः ईस्वी में अर्जुन देव पर षड्यंत्र का आरोप लगाकर जहांगीर ने उन्हें मृत्युदंड दिया था। तो option D the right answer. प्रश्न संख्या पाँच पे आते हैं। दल बदल के आधार पर निर्वाचित सदस्यों की अयोग्यता संबंधी विवरण किस अनुसूची में है? दूसरी, तीसरी, नवीं या दसवीं। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है डी, दसवीं अनुसूची में दल बदल के आधार पर अयोग्यता संबंधी विवरण है। प्रश्न संख्या छह पे आते हैं। मंगल पांडे जिसने अकेले अठारह सत्तावन ईस्वी में विद्रोह का सूत्रपात किया था, संबंधित था थर्टी फोरवीं या चौंतीसवीं नेटिव इन्फेंट्री से, बाईसवीं नेटिव इन्फेंट्री से, उन्नीसवीं नेटिव इन्फेंट्री से या अड़तीसवीं नेटिव इन्फेंट्री से। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है ए, चौंतीसवीं नेटिव इन्फेंट्री से। प्रश्न संख्या सात पे आते हैं। यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में किसके द्वारा बदला जाता है? ट्रांसफार्मर, आमीटर, गैल्वेनोमीटर या डायनेमो। तो सही जवाब होगा ऑप्शन डी, डायनेमो द्वारा जो है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदला जाता है। प्रश्न संख्या आठ पे आते हैं। रक्त में ग्लूकोज की मात्रा नियंत्रित रहता है किसके कारण? सोमेटोस्टेनिन के कारण, ग्लूकेगेन के कारण, गैस्ट्रिन के कारण या इंसुलिन के कारण। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है डी, इंसुलिन। और इंसुलिन जो है रक्त में शर्करा की मात्रा को नियंत्रित करता है और इंसुलिन की कमी से जो है शरीर में जो है आप देख जानते होंगे मधुमेह का रोग हो जाता है। ओके, प्रश्न संख्या नौ पे आते हैं। सांभर झील कहाँ पर है? मध्य प्रदेश, बिहार, राजस्थान या तमिलनाडु? तो सांभर झील जयपुर, राजस्थान में है और ये नमक उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है और 190 वर्ग किलोमीटर में ये फैली हुई झील है। प्रश्न संख्या दस पे आते हैं। उत्तर प्रदेश में सस्य जलवायु क्षेत्रों की संख्या कितनी है? पाँच, सात, ग्यारह या नौ? तो सही जवाब होगा ऑप्शन डी, नौ। प्रश्न संख्या ग्यारह पे आते हैं। पाक जल संधि किन दो देशों को अलग करती है? भारत पाकिस्तान, भारत श्रीलंका, पाकिस्तान और अफगानिस्तान, भारत और बांग्लादेश। तो पाक जल संधि ये जो है भारत और श्रीलंका को अलग करती है। Option B the right answer. प्रश्न संख्या बारह पे आते हैं। क्षुद्र ग्रह पट्टी किन दो ग्रहों के बीच है? पृथ्वी और मंगल, मंगल और बृहस्पति, बृहस्पति और शनि, शनि और यम। तो क्षुद्र ग्रह पट्टी जो है मंगल और बृहस्पति ग्रहों के बीच में पाई जाती है। Option B the right answer. प्रश्न संख्या तेरह पे आते हैं। प्रति विद्युत प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या है? ओम, टेस्ला, एम्पियर या वाट? तो विद्युत प्रतिरोध का जो आप देखेंगे एसआई मात्रक है वो ओम होता है। Option A the right answer. प्रश्न संख्या चौदह पे आते हैं। बिठूर गंगा महोत्सव का आयोजन उत्तर प्रदेश के किस शहर में होता है? आगरा, कानपुर, लखनऊ या सीतापुर? तो सही जवाब होगा ऑप्शन बी कानपुर। प्रश्न संख्या पंद्रह की बात करते हैं। नए संसद भवन में राज्यसभा के लिए कितनी सीटें हैं? दो सौ पचास सीटें, तीन सौ चौरासी सीटें, तीन सौ नब्बे सीटें या चार सौ तीन सीटें? तो आप देखेंगे राज्यसभा के लिए तीन सौ चौरासी सीटें हैं और वहीं अगर बात करें लोकसभा की तो लोकसभा के लिए नए संसद भवन में आठ सौ अट्ठासी सीटें हैं। प्रश्न संख्या सोलह पे आते हैं। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? नई दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई या मुंबई? तो सही जवाब होगा ऑप्शन डी मुंबई। और इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौवन में हुई थी और उसका मुख्यालय ट्राम्बे मुंबई में है। प्रश्न संख्या सत्रह पे आते हैं। अंग महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? वैशाली, कौशाम्बी, श्रावस्ती या चंपा? तो अंग महाजनपद की राजधानी चंपा थी और अंग में बिहार के जो है भागलपुर और मुंगेर के आधुनिक जिले शामिल थे। प्रश्न संख्या अठारह की बात करते हैं। पहली बार कोलकाता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई थी? सत्रह सौ बहत्तर में, सत्रह सौ चौहत्तर में, अठारह सौ बहत्तर में या अठारह सौ चौहत्तर में? तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है भी सत्रह सौ चौहत्तर में। सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के प्रावधान द्वारा सत्रह सौ चौहत्तर में कोलकाता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी। प्रश्न संख्या उन्नीस पे आते हैं। निम्नलिखित में से किसे भारतीय अशांति के जनक के रूप में जाना जाता है? बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्र पाल, गोपाल कृष्ण गोखले या दादा भाई नौरोजी? तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है ए, बाल गंगाधर तिलक को जो है भारतीय अशांति के जनक के रूप में अंग्रेज मानते थे। प्रश्न संख्या बीस पे आते हैं। अयोध्या स्थित बाबरी मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? बाबर, हुमायूं, निजामुल मुल्क या मीर बाकी? तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है डी, मीर बाकी, जो बाबर का प्रमुख सेनापति था।
प्रश्न संख्या इक्कीस पे आते हैं। प्रसिद्ध संगीतज्ञ तानसेन का मकबरा कहाँ पर स्थित है? आगरा में, ग्वालियर में, झांसी में या जयपुर में? तो सही जवाब होगा ऑप्शन बी ग्वालियर, मध्य प्रदेश में प्रसिद्ध संगीतज्ञ तानसेन का मकबरा स्थित है। प्रश्न संख्या बाईस पे आते हैं। नियासिन किस विटामिन का रासायनिक नाम है? B five, B three, B seven या विटामिन बी ट्वेल्व? तो नियासिन जो है विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम है और विटामिन बी थ्री कमी से जो है पेलाग्रा नामक रोग होता है। प्रश्न संख्या तेईस पे आते हैं। यक्षगान किस राज्य का लोक नृत्य है? तो यक्षगान जो है कर्नाटक का लोक नृत्य है। Option A is right answer. बात करते हैं चौबीस नंबर संख्या प्रश्न की। किस दिल्ली सुल्तान ने रक्त एवं लौह की नीति अपनाई थी? इल्तुतमिश, कुतुबुद्दीन ऐबक, बलबन या मोहम्मद बिन तुगलक? तो सही जवाब होगा ऑप्शन सी, बलबन ने जो है रक्त एवं लौह की नीति अपनाई थी। प्रश्न संख्या पच्चीस पे आते हैं। कानून के शासन की अवधारणा निम्नलिखित की संवैधानिक प्रणाली की एक विशेषता है। ब्रिटेन, यूएसए, फ्रांस या स्विट्जरलैंड? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए, ब्रिटेन। प्रश्न संख्या छब्बीस पर आते हैं। भारतीय संविधान के अनुसार संपत्ति का अधिकार है मौलिक अधिकार, प्राकृतिक अधिकार, कानूनी अधिकार या नैतिक अधिकार? तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है सी, कानूनी अधिकार। चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा अनुच्छेद 300 में 300 ए जोड़कर इसे जो है मूल अधिकार से कानूनी अधिकार में परिवर्तित कर दिया गया था। ओके, प्रश्न संख्या सत्ताईस पे आते हैं। स्वच्छ भारत अभियान कब आरंभ हुआ? एक अप्रैल 2015, 9 दिसंबर 2014, 2 अक्टूबर 2014 या 26 जनवरी 2015? तो सही जवाब है ऑप्शन जो है सी, 2 अक्टूबर 2014। प्रश्न संख्या अट्ठाईस पे आते हैं। करो या मरो का नारा महात्मा गांधी ने किस आंदोलन के तहत दिया था? भारत छोड़ो आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, चंपारण आंदोलन या असहयोग आंदोलन? तो सही जवाब है ऑप्शन जो है ए, भारत छोड़ो आंदोलन। प्रश्न संख्या उनतीस पे आते हैं। विश्व तंबाकू निषेध दिवस प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है इकतीस मई को, तीस जून को, तीस जुलाई को या तीस मई को? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए, इकतीस मई को जो है प्रत्येक वर्ष विश्व तंबाकू निषेध दिवस मनाया जाता है। प्रश्न संख्या तीस पे आते हैं। कृष्णदेव राय के दरबार में अष्ट दिग्गज कौन थे? आठ मंत्री, आठ तेलुगु कवि, आठ महान सेनापति या आठ परामर्शदाता? तो कृष्णदेव राय के दरबार में जो अष्ट दिग्गज थे वो आठ तेलुगु कवि थे। Option B is the right answer. प्रश्न संख्या इकतीस, उत्तर प्रदेश में उर्दू को द्वितीय राजभाषा कब घोषित किया गया? उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में, उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में, उन्नीस सौ चौवालीस ईस्वी में अथवा उन्नीस सौ चौबीस में? तो सही जवाब है ऑप्शन जो है ए, उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में उर्दू को उत्तर प्रदेश की द्वितीय राजभाषा घोषित किया गया था।
प्रश्न संख्या बत्तीस पे आते हैं, कौन सा विटामिन पानी में घुल जाता है? Vitamin E, vitamin B, vitamin A, vitamin D. तो याद रखिएगा विटामिन बी और सी जो है पानी में घुलनशील है और बाकी ए, डी, ई के ये सभी जो है वसा में घुलनशील विटामिन है। प्रश्न संख्या तैंतीस, स्वतंत्रता संग्राम के सबसे कम आयु के शहीद कौन थे? सुखदेव, अशफाकुल्ला खां, खुदीराम बोस या हेमू कालड़ी। तो सही जवाब होगा ये थे खुदीराम बोस। और जब इनको फांसी दी गई थी तभी 18 वर्ष 8 महीने और 8 दिन इनकी उम्र थी। प्रश्न संख्या चौंतीस पे आते हैं, उत्तर प्रदेश में रॉक फास्फेट कहाँ पाया जाता है? बांदा, झांसी, हमीरपुर या ललितपुर। तो उत्तर प्रदेश में रॉक फास्फेट जो है ये बांदा में पाया जाता है। Option A is the right answer. प्रश्न संख्या पैंतीस में आते हैं, चट्टान काट कर बनाए हुआ कैलाश का सुप्रसिद्ध मंदिर निम्नलिखित स्थान पर है? अजंता, बादामी, महाबलीपुरम या एलोरा। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है डी एलोरा। ये <clears throat> Bharat के महाराष्ट्र में छत्रपति संभाजी नगर जिले के आसपास जो है स्थित है। प्रश्न संख्या छत्तीस, संविधान के किस भाग में कल्याणकारी राज्य की व्याख्या की गई है? प्रस्तावना में, मौलिक अधिकार में, राज्य के नीति निदेशक तत्व में या उपरोक्त सभी में। तो सही जवाब है ऑप्शन जो है सी, राज्य के नीति निदेशक तत्व। और ये भाग चार है जिसमें अनुच्छेद छत्तीस से अनुच्छेद इक्यावन तक राज्य के नीति निदेशक तत्वों की व्याख्या की गई है। प्रश्न संख्या सैंतीस पे आते हैं, सबसे अधिक कार्बन युक्त लोहा कौन सा होता है? ढलवा लोहा, स्टेनलेस स्टील, पिटवा लोहा, इनमें से कोई नहीं। तो सबसे अधिक जो कार्बन युक्त लोहा होता है वो होता है ढलवा लोहा। Option A is the right answer. प्रश्न संख्या अड़तीस पे आते हैं, प्रिज्म द्वारा विक्षेपण में किस रंग का विचलन सबसे अधिक होता है? लाल, बैगनी, नीला या पीला। तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है बी, बैगनी रंग का विक्षेपण सबसे ज़्यादा होता है। बात करेंगे सबसे कम की तो सबसे कम जो है लाल रंग का होता है। तो सही जवाब होगा ऑप्शन बी। प्रश्न संख्या उनतालीस पे आते हैं, भारत और पाकिस्तान के बीच शिमला समझौता कब हुआ था? एक जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर, दो जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर, एक अगस्त उन्नीस सौ बहत्तर या दो अगस्त उन्नीस सौ तिहत्तर। तो सही जवाब है ऑप्शन जो है बी, दो जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर को भारत और पाकिस्तान के बीच शिमला समझौता हुआ था। प्रश्न संख्या चालीस पे आते हैं, हारमुज जल संधि निम्नलिखित में से किन दो देशों को अलग करती है? ओमान तथा फारस की खाड़ी को, ईरान तथा अफगानिस्तान को, बहरीन तथा कतर को या इराक तथा ईरान को। तो सही जवाब है ऑप्शन जो है ए, ओमान तथा फारस की खाड़ी को। प्रश्न संख्या इकतालीस पे आते हैं, वित्त आयोग का गठन किया जाता है चार वर्ष की अवधि के लिए, पाँच वर्ष की अवधि के लिए, सात वर्ष की अवधि के लिए और या दस वर्ष की अवधि के लिए। तो सही जवाब है ऑप्शन जो है बी, पाँच वर्ष की अवधि के लिए। अनुच्छेद 280 के तहत वित्त आयोग राष्ट्रपति द्वारा गठित आयोग है। ओके, प्रश्न संख्या बयालीस, कैबिनेट मिशन भारत कब आया था? उन्नीस सौ छियालीस, उन्नीस सौ पैंतालीस, उन्नीस सौ बयालीस या उन्नीस सौ चालीस? तो सही जवाब होगा ऑप्शन ए उन्नीस सौ छियालीस। ब्रिटिश राज से भारतीय नेतृत्व को जो है सत्ता हस्तांतरण की योजनाओं पर चर्चा के लिए जो है सर स्टेफोर्ड क्रिप्स की अध्यक्षता में जो है कैबिनेट मिशन जो है उन्नीस सौ छियालीस में भारत आया था और उसमें तीन सदस्य थे, sir Stafford Cripps, Lord Bentinck और ए बी अलेक्जेंडर। ओके, प्रश्न संख्या तिरालीस पे आते हैं। स्वतंत्र भारत के लोकसभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? हुकुम सिंह, बलीराम भगत, रवि राय या जी बी मावलकर? तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है डी, श्री गणेश वासुदेव मावलकर जो है भारत के लोकसभा के पहले अध्यक्ष थे और इनका कार्यकाल उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ छप्पन तक का था। प्रश्न संख्या चौवालीस पे आते हैं। हेलसिंकी राजधानी है डेनमार्क की, फिनलैंड की, नॉर्वे की या स्वीडन की? तो हेलसिंकी जो है राजधानी है वो है फिनलैंड की। Option B the right answer. प्रश्न संख्या पैंतालीस, अफ्रीका की कौन सी नदी मकर रेखा को दो बार काटती है? कांगो, लिम्पोपो, नाइजर या जाम्बेजी? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन जो है बी, लिम्पोपो नदी जो है मकर रेखा को दो बार काटती है। प्रश्न संख्या छियालीस पर आते हैं। क्षेत्रफल की नज़र से विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? नील नदी का डेल्टा, सुंदरवन डेल्टा, अमेजन नदी का डेल्टा या मिसिसिपी नदी का डेल्टा? तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है बी, सुंदरवन डेल्टा, जो ग्रम गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा भी के नाम से जाना जाता है और ये भारत और बांग्लादेश में फैला हुआ है। प्रश्न संख्या सैंतालीस पे आते हैं। दहाड़ता चालीसा क्या है? पहला, चालीस डिग्री दक्षिण अक्षांश की जलधारा। दूसरा, चालीस डिग्री उत्तरी अक्षांश की जलधारा। तीसरा, दक्षिणी गोलार्ध में चालीस डिग्री अक्षांश के पास चलने वाली तेज हवा। या इनमें से कोई नहीं। तो दहाड़ता चालीसा है दक्षिणी गोलार्ध में चालीस डिग्री अक्षांश के पास चलने वाली तेज हवा को जो है दहाड़ता चालीसा कहते हैं। Option C the right answer. प्रश्न संख्या अड़तालीस पे आते हैं। निम्नलिखित में से किस मंडल को संवहन मंडल भी कहा जाता है? क्षोभ मंडल, समताप मंडल, आयन मंडल या मध्य मंडल? तो सही जवाब है ऑप्शन जो है ए, क्षोभ मंडल। और मौसम संबंधी सभी घटनाएं, बिजली कड़कना, बारिश का होना, आंधी तूफान, ये सभी जो है क्षोभ मंडल में घटित होते हैं। प्रश्न संख्या उनचास, उत्तर प्रदेश का एक प्रसिद्ध लोकगीत है मांग, कजरी, बोल या बोली? तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है बी, कजरी जो है उत्तर प्रदेश का एक प्रसिद्ध लोकगीत है जो बनारस तथा मिर्जापुर के आसपास जो है बरसात के मौसम में गाए जाने वाला एक प्रसिद्ध लोकगीत है। प्रश्न संख्या पचास पे आते हैं। एशिया का सबसे बड़ा लौह इस्पात उत्पादक देश कौन सा है? भारत, जापान, इंडोनेशिया या चीन? तो सही जवाब होगा ऑप्शन जो है डी, चीन। और दूसरे नंबर पर अपना देश भारत है।
प्रश्न संख्या इक्यावन पे आते हैं। बारदोली सत्याग्रह 1928 का नेतृत्व किसने किया था? राजेंद्र प्रसाद ने, विनोबा भावे ने या वल्लभ भाई पटेल ने या जमनालाल बजाज ने? तो सही जवाब है ऑप्शन जो है वल्लभ भाई पटेल सही जवाब है। 12 जून 1928 को जो है वल्लभ भाई पटेल द्वारा जो है बारदोली सत्याग्रह का शुभारंभ किया गया था। तो दोस्तों, इस प्रकार से हमारे जो है महत्वपूर्ण इक्यावन प्रश्न जो परीक्षा में बार बार पूछे गए हैं और आगे भी पूछे जाने की संभावना है, उसको हम लोगों ने सॉल्व करा दिया है। आशा है वीडियो आप लोग को पसंद आई होगी और वीडियो अगर पसंद आई तो चैनल को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए, हमारा हौसला बढ़ाए रखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं कल एक नए वीडियो में।